नमस्कार, मैं प्रिया। चले जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। तीन किलोमीटर लंबी नहर खोदने वाले बिहार के दशरथ मांझी को आनंद महिंद्रा ने दिया इनाम। अपने खेत को सींचने के लिए तीस साल में तीन किलोमीटर लंबी नहर खोदने वाले व्यक्ति को महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन आनंद महिंद्रा ने इनाम देने की घोषणा की है। बिहार में गया जिले के एक किसान लौंगी भुइया के उत्थान के लिए महिंद्रा ने उन्हें महिंद्रा ट्रैक्टर इनाम देने का फैसला लिया है। आनंद महिंद्रा ने उनकी मदद के लिए ट्विटर का सहारा लिया है। किसान के लिए मदद की मांग करते हुए एक ट्वीट के जवाब में आनंद महिंद्रा ने लिखा कि जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने ट्वीट किया था कि मुझे लगता है कि उनकी नहर पिरामिड के समान प्रभावशाली है। हम इसे एक सम्मान मानते हैं। हम उन्हें ट्रैक्टर भेंट करना चाहते हैं। उन तक किस तरह पहुंच जाए ये हमें जरूर बताएं। भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में शामिल करने की राज्यसभा में उठी मांग। राज्यसभा में बीते दिन भाजपा के एक सदस्य ने भोजपुरी को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किए जाने की मांग की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि करीब पचास साल से की जा रही मांग को पूरा करने के लिए सरकार को तत्काल विधेयक लाना चाहिए। भाजपा के नीरज शेखर ने शून्यकाल में यह मुद्दा उठाते हुए कहा है कि देश में भोजपुरी बोलने वालों की संख्या लगभग बीस करोड़ और विदेश में करीब आठ करोड़ लोग भोजपुरी बोलते हैं। मॉरिशस, नेपाल और युगांडा में तो भोजपुरी भाषा बोलने वालों की संख्या काफी ज्यादा है। भोजपुरी को संविधान की आठवीं अनुसूची में डाले जाने की पचास साल से चली आ रही मांग को पूरा करने की जरूरत है। बिहार के यूनिवर्सिटी में नए वी सी की हुई नियुक्ति। बिहार के छह यूनिवर्सिटी में नए वाइस चांसलर की नियुक्ति कर दी गई है। पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी के professor V C professor Girish Kumar Chaudhary को patna यूनिवर्सिटी का नया वाइस चांसलर बना दिया गया है। इसके साथ ही प्रोफेसर अजय कुमार सिंह को वी सी बनाया गया है। वहीं बिहार के राज्यपाल और कुलाधिपति Fagu Chauhan ने इस संबंध में राज्यपाल सचिवालय को अधिसूचना जारी कर दी है। राजभवन की तरफ से जारी की गई नोटिफिकेशन के मुताबिक प्रोफेसर रामकेश्वर प्रसाद रमन को madhepura स्थित बी एन मंडल यूनिवर्सिटी में कुलपति नियुक्त किया गया है। वहीं शशिनाथ झा को दरभंगा स्थित कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय में प्रोफेसर फारूक अली को छपरा स्थित जयप्रकाश नारायण यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता को टी एम भागलपुर यूनिवर्सिटी में नियुक्त किया गया है। बिहार में चुनावी काल में नौकरियों की आई बहार। बिहार के इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेज में तीन हजार इक्कीस शिक्षकों की नियुक्ति जल्द ही की जाएगी। इसको लेकर विज्ञान और प्रावैधिकी विभाग में बिहार लोक सेवा आयोग को प्रस्ताव भेज दिया गया है, जिसके तहत विज्ञापन भी जारी कर दिया गया है। जो प्रस्ताव भेजे गए हैं उसमें इंजीनियरिंग कॉलेज के दो हजार तेईस और पॉलिटेक्निक कॉलेज के नौ सौ अट्ठासी पद है, जिसकी जानकारी विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा पर निदेशक संजीव कुमार ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। इंजीनियरिंग कॉलेज में सहायक प्राध्यापक के चौदह सौ चार, सह प्राध्यापक के चार सौ उनतीस, प्राध्यापक एक सौ अड़सठ और प्रचार के बत्तीस पदों और पॉलिटेक्निक कॉलेज के व्याख्याता के सात सौ छियानवे, एच ओ डी के एक सौ सड़सठ, प्राचार्य के पच्चीस पदों को प्रस्ताव बी पी एस सी को भेज दिया गया है।
बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों की संख्या पहुंची एक लाख छियासठ हजार के पार। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल मिलाकर सोलह सौ सोलह नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद बिहार में प्रभावितों की संख्या बढ़कर एक लाख छियासठ हजार नौ सौ सतासी पर पहुंच गई है। वहीं दूसरी तरफ ठीक होने वालों की संख्या में भी बढ़ोतरी देखी गई है। अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ सात, अरवल में तेरह, औरंगाबाद में उनतीस, बांका में इकतीस, बेगूसराय में छत्तीस, भागलपुर में इकतीस, भोजपुर में सत्ताईस, बक्सर में इक्कीस, दरभंगा में इक्कीस, पूर्वी चंपारण में बावन, गया में छब्बीस, गोपालगंज में बावन, jamui में पच्चीस, jehanabad में अठारह, kaimur में सात, katihar में बत्तीस, khagaria में दस, kishanganj में तीस, lakhisarai में बाईस, madhepura में तिरपन, madhubani में इक्यानवे, munger में चौबीस, muzaffarpur में उनचास, nalanda में तिरसठ, nawada में सोलह, patna में दो सौ तिरसठ, purnea में बावन, rohtas में बत्तीस, saharsa में उनसठ, samastipur में चौबीस, saran में तैंतालीस, shiekhpura में छत्तीस, sheohar में आठ, sitamarhi में उन्नीस, siwan में बाईस, सुपौल में तिरानवे, वैशाली में तीस, पश्चिम चंपारण में उनचालीस। वहीं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन शाम चार बजे तक जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में अब तक कुल मिलाकर एक लाख बावन हजार नौ सौ छप्पन मरीजों की पुष्टि की जा चुकी है। वहीं आठ सौ इकसठ लोगों की जान जा चुकी है। चुनाव खर्च की मॉनिटरिंग के लिए एयर इंटेलिजेंस यूनिट हुई सक्रिय। चुनाव खर्च और संविधान लेन देन की मॉनिटरिंग की शुरुआत हो चुकी है। चुनाव आयोग के निर्देश पर आयकर विभाग ने एयर इंटेलिजेंस यूनिट को इस काम के लिए लगा दिया है। इसके लिए दो अधिकारियों की टीम patna के जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट और गया इंटरव्यू एयरपोर्ट अधिकारियों की तैनाती कर दी गई है। चुनाव आयोग ने इसकी सूचना सभी जिलों को दे दी है। साथ ही यह भी साफ कर दिया है कि एयर इंटेलिजेंस यूनिट से संपर्क बनाए रखने का आदेश दिया जाए ताकि आवश्यकता पड़ने पर किसी भी जिले में सूचना का आदान प्रदान हो सके। चुनाव आयोग के निर्देश पर आयकर विभाग ने patna एयरपोर्ट पर विमान यात्रा के दौरान की जा रही आवाजाही पर नजर रखी जाएगी। उत्तर बिहार और कोसी की छह नदियां फिर पहुंची लाल निशान के ऊपर। उत्तर बिहार और कोसी की छह नदियों ने परेशानी एक बार फिर से बढ़ा दी है। गंगा का जलस्तर जहां लाल निशान के नीचे पहुंचा था, वहीं दूसरी तरफ उत्तर बिहार की नदियों में एक बार फिर से उफान देखा गया है। जहां तक तीन बार ऐसा हो चुका है जब नदियों में उतार चढ़ाव देखा गया है। कभी नदियां लाल निशान के ऊपर चली जाती हैं तो कभी नीचे आ जाती हैं। शनिवार को बागमती और कमला बलान के साथ Mahananda, Adhwara और Lal Baqi नदी के लाल निशान के ऊपर दर्ज की गई है। बागमती नदी sitamarhi में ढेंग और बेनीवाल के अलावा muzaffarpur के हायाघाट में भी लाल निशान के ऊपर चली गई है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के उद्घाटन के बाद अब एक साथ पांच हजार लोग देख सकेंगे फिल्म। patna को स्मार्ट सिटी बनाने की कवायद में बीते दिन पहली बार मेगा स्क्रीन परियोजना की शुरुआत की गई, जिसके तहत मुख्यमंत्री Nitish Kumar की तरफ से इस कार्यक्रम का उद्घाटन होने के बाद पहला कार्यक्रम उनका भाषण से शुरू हुआ था। इसके बाद इसमें स्क्रीन का उद्घाटन किया गया, जिसके बाद सैकड़ों लोगों ने इस कार्यक्रम को देखा और सुना। आपको बता दें, सार्वजनिक स्थल पर पचहत्तर गुना बयालीस फीट का मेगा स्क्रीन लगाया गया है, जिस पर फिल्म देखने का अवसर सबसे पहले patna वासियों को मिल सकेगा। यह ऐसा स्क्रीन है जहां पर प्रसारित कम से कम पाँच हजार लोग एक साथ खुले मैदान में फिल्म देख सकेंगे।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे श्रद्धा शर्मा की। श्रद्धा शर्मा your city की सी ई ओ है, जिन्होंने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शुरुआत की थी, जहां अपने स्टार्टअप की शुरुआत से पहले वो C N B C T V eighteen में वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर काम कर चुकी हैं और the times of India के ब्रांड एडवाइजर भी रह चुकी हैं। इसके साथ ही उन्होंने ऑन चाय विद लक्ष्मी में उन्हें सम्मानित भी किया था। इतना ही नहीं, उनकी your story company में रतन टाटा, पानी खोला समेत कई लोगों ने इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है। आपको बता दें, उनका जन्म बिहार की राजधानी patna में हुआ था, जहां उन्होंने अपनी पढ़ाई भी पूरी की थी। हालांकि उन्होंने अपनी masters degree Saint Stephen College New Delhi से ली थी। नियमों का पालन नहीं करने वालों से बिहार पुलिस ने वसूले दो करोड़ से ज्यादा रुपए। बिहार में कोविड उन्नीस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अनलॉक चार को सफल बनाने के लिए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला अध्यक्षों को वाहन चेकिंग मुहिम चलाने का निर्देश जारी कर दिया है। एक सितंबर से अब तक कुल मिलाकर पंद्रह मामले दर्ज किए जा चुके हैं और कुल अंठावन लोगों को हिरासत में भी लिया जा चुका है। पुलिस लगातार वाहनों को जब्त करने और मालिकों को हिरासत में लेने का काम कर रही है। इसी बीच पुलिस मुख्यालय के ए डी जी जितेंद्र कुमार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पूरे बिहार का आंकड़ा जारी किया गया है, जिसमें बिना मास्क पहने लोगों से अड़तालीस लाख बाईस हजार नौ सौ रुपए वसूले जा चुके हैं। वहीं अब तक पूरे बिहार में दो करोड़ अठहत्तर लाख तैंतीस हजार आठ सौ रुपए फाइन के रूप में वसूले जा चुके हैं। राज्यपाल Fagu Chauhan ने राजभवन की नई वेबसाइट को किया लॉन्च। राज्यपाल Fagu Chauhan ने बीते दिन बिहार की नई website W W W dot governor dot B I H dot N I C dot I N को लॉन्च कर दिया है। राज्यपाल सह कुलाधिपति ने कहा है कि सूचना और प्रौद्योगिकी तकनीकी विकास युग में संचार सुविधाओं को समुचित लाभ जन जन तक पहुंचाना काफी ज्यादा जरूरी हो गया है। इसके साथ ही राज्यपाल Fagu Chauhan ने राजभवन की गतिविधियों को आम लोगों के लिए समर्पित भी बताया है। उन्होंने कहा कि राजभवन का नया विकसित वेबसाइट लॉन्च किया गया है। इसके माध्यम से राजभवन में संबंधित सभी प्रकार की महत्वपूर्ण सूचनाएं, प्रकाशन, विज्ञापन, अभिलेख आदि सर्जन के लिए सुलभ हो सकेगी। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने हर गरीब के खाते में तीन से चार हजार भेजने का किया दावा। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कोविड उन्नीस के माहौल में हर गरीब के खाते में सरकार की तरफ से तीन से चार हजार भेजने का दावा किया है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन ग्रामीण और नगर विकास और श्रम संसाधन विभाग की तरफ से जारी की गई विभिन्न योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास के मौके पर आयोजित वर्चुअल कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने उक्त बातें कही हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कोविड उन्नीस के माहौल में बिहार का ऐसा कोई भी गरीब परिवार नहीं है जिसकी मदद सरकार ने नहीं की है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि परेशानी के माहौल में जो गरीबों की मदद करता है, गरीब उसे कभी नहीं भूलता। राजधानी patna में एक बार फिर से शुरू होगी मास्टर चेकिंग मुहिम। राजधानी patna में एक बार फिर से शुरू होगी मास्क चेकिंग मुहिम। राजधानी patna में एक बार फिर से मास्क चेकिंग मुहिम की शुरुआत होने वाली है। डी एम कुमार रवि ने इसके लिए टीम गठित कर दी है, जिसमें प्रशासन, पुलिस और नगर निगम के अधिकारी शामिल होंगे। हिंदी भवन में हुई इस बैठक के बाद डी एम ने इस मुहिम को चलाने और मास्क नहीं पहनने वालों को पकड़ने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि जिन वाहनों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया जाता है उसे जब्त कर लिया जाएगा। संबंधित एस डी ओ को निर्देश दे दिया गया है ताकि भीड़ भाड़ वाले इलाके में न जा सके। उन्होंने एयरपोर्ट एरिया एवं रेलवे क्षेत्र में मास्क के प्रयोग संबंधी माइकिंग कराने को कहा है।
जाप प्रमुख पप्पू यादव ने सत्ताईस सितंबर को बिहार बंद का किया ऐलान। पार्टी के संरक्षक और पूर्व सांसद पप्पू यादव ने केंद्र के कृषि विधेयक का जमकर विरोध किया है। उन्होंने इस खेती का अमीरों के हाथों गिरवी रखने का कानून बताया है। कृषि विधेयक के खिलाफ सत्ताईस सितंबर को बिहार बंद करने का ऐलान भी उन्होंने कर दिया है। जन अधिकार पार्टी के संरक्षक पप्पू यादव ने कहा है कि केंद्र सरकार के इस नियम से बीस सितंबर को जाप के कार्यकर्ता सभी जिला मुख्यालय में प्रधानमंत्री के खिलाफ विरोध करेंगे। अगले दिन यानी इक्कीस को पोल खोल नुक्कड़ सभा का आयोजन होगा। छब्बीस सितंबर को फिर से विरोध किया जाएगा। वहीं सत्ताईस सितंबर को बिहार बंद का ऐलान कर दिया जाएगा। patna में ओवैसी ने दिया अपना बयान। वहीं देवेंद्र यादव की पार्टी के साथ बनाया नया गठबंधन। ए I am I am के मुखिया और लोकसभा सांसद ओवैसी ने राजधानी patna पहुंचकर पत्रकारों से बातचीत के दौरान राष्ट्रीय जनता दल पर तंज कसा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हम तो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार है और जनता सब देख रही है। वहीं विधानसभा चुनाव के नजदीक आने के बाद बिहार में राजनीतिक सरगर्मी बढ़ती जा रही है। नए नए गठबंधन सामने आ रहे हैं। इसी क्रम में सांसद ओवैसी की ए I am I am party और पूर्व केंद्रीय मंत्री देवेंद्र प्रसाद यादव की पार्टी समाजवादी जनता दल एक साथ चुनावी मैदान में उतरने पर सहमति बना चुकी है। आई I T Patna को पूर्व भारत के स्टार्टअप हब के रूप में विकसित करने में सरकार ने मदद का दिया आश्वासन। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने आई I T Patna को पूर्व भारत के स्टार्टअप हब के रूप में विकसित करने में मदद दिलवाने का आश्वासन किया है, जिसके तहत उन्होंने आई I T Patna परिसर में पैंतालीस करोड़ की लागत से तीस हजार स्क्वायर फुट में निर्मित इंक्यूबेशन सेंटर के भवन का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन करते हुए उक्त बातें कही है। इसके साथ ही उन्होंने स्टार्टअप से अपील की है कि प्राकृतिक आपदा मसलन बाढ़, सूखा, आकाशीय बिजली, कृषि और कोरोना जैसी बीमारी जिसे बिहार सर्वाधिक प्रभावित है, उससे मुकाबले के लिए अन्वेषण करके नए ऐप, सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को विकसित करने में कोशिश करें। लालू प्रसाद यादव से उनके समधी जितेंद्र यादव ने की मुलाकात। रिम्स में इलाजरत लालू प्रसाद यादव से शनिवार को उनके समधी जितेंद्र यादव मुलाकात करने पहुंचे थे। लालू प्रसाद यादव से उन्होंने पांच घंटे से ज्यादा समय तक मुलाकात की, जिसके बाद शाम करीब छह बजे निदेशक बंगले से वो बाहर निकल गए। जिसके बाद उन्होंने बताया कि लालू प्रसाद यादव का स्वास्थ्य अभी सामान्य है। हालांकि लालू प्रसाद यादव से हर तरह की बात हुई है। पारिवारिक बातों के साथ साथ बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भी थोड़ी बहुत चर्चा की गई है। लालू प्रसाद बिहार में होने वाले चुनाव को लेकर चिंतित जरूर है, लेकिन उन्हें अपने बेटे Tejashwi Yadav पर पूरा भरोसा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही बिहार को देंगे एक और बड़ी सौगात। इक्कीस सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से बिहार को बड़ी सौगात देने वाले हैं, जिसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चौदह हजार दो सौ अंठावन करोड़ की सौगात लेकर आएंगे। इसके साथ ही राज्य के पैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस गांव को ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़ने वाली सेवाओं का भी उद्घाटन किया जाएगा। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से जारी किए गए बयान में नौ राजमार्ग परियोजना की कुल लंबाई लगभग तीन सौ पचास किलोमीटर बताई गई है। आपको बता दें, इस परियोजना से रेल इंफ्रास्ट्रक्चर, सेतु, साथ ही साथ कई पानी और पीने के पानी सिंचाई से संबंधित है।
भाकपा माले ने Tejashwi Yadav को दिया अल्टीमेटम। जिन पार्टियों के सहारे महागठबंधन अपने आप को मजबूत करार करती है, उन्हीं पार्टियों ने बगावती तेवर दिखाना शुरू कर दिया है। लेफ्ट पार्टियों के गढ़ माने जाने वाले महागठबंधन में शामिल होने के बाद अब सवाल उठने लगा है। मिली जानकारी के अनुसार भाकपा माले ने महागठबंधन से विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए तिरपन सीटों पर जीत का दावा ठोका है। उसे साथ ही उन्होंने राजद ने नामंजूर कर दिया था। इस बात की जानकारी खुद भाकपा माले के राष्ट्रीय महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य ने शुक्रवार को patna में दी थी। दीपांकर भट्टाचार्य ने कहा कि राष्ट्रीय जनता दल के विधानसभा चुनाव की तर्ज पर सीट शेयरिंग का मसला हल करना चाहते हैं, जो भाकपा माले को मंजूर नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा ने की वी I P प्रमुख मुकेश सहनी से बात। महागठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर मंथन लगातार जारी है। सीट बंटवारे के सिलसिले में ही उपेंद्र कुशवाहा पहले राजद से मिलने पहुंचे थे, वहीं बीते दिन मुकेश सहनी से भी मुलाकात की। मिली जानकारी के अनुसार वी I P के अध्यक्ष मुकेश कुमार सहनी ने उपेंद्र कुशवाहा से उनके patna के आशियाना नगर स्थित आवास पर पहुंचकर मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच लगभग एक घंटे तक मौजूदा राजनीतिक घटनाक्रम पर बातचीत हुई। दोनों ही नेताओं ने बातचीत का ब्यौरा सार्वजनिक नहीं किया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने Tejashwi Yadav पर फिर लगाए आरोप। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने एक बार फिर से Tejashwi Yadav के खिलाफ आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी कर दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि बयानबाजी करने से किसी का जीवन सुरक्षित नहीं हो सकता। जीवन की सुरक्षा के लिए पर्यावरण को संरक्षित करना जरूरी है, न कि बयानबाजी करना। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नगर विकास एवं ग्रामीण विकास विभाग की योजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास करने के दौरान उक्त बातें कही है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार जल जीवन हरियाली पर काम कर रही है, गाँव गाँव में तालाब बनाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं, पहले क्यों नहीं करवाते थे। मांझी को विधानसभा सीटों पर नीतीश से मिल गया भरोसा। महागठबंधन छोड़कर जदयू के सहारे एन डी ए में एंट्री लेने वाले जीतन राम मांझी को Nitish Kumar ने विधानसभा सीटों पर अपना भरोसा दे दिया है, जिसके तहत मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मुलाकात कर चुके जीतन राम मांझी को यह मालूम है कि उनके उम्मीदवार किन विधानसभा सीटों पर अपनी किस्मत आजमाने वाले हैं और युवा मोर्चा के उम्मीदवार ने जनसंपर्क मुहिम की शुरुआत कर दी है। मेरी जानकारी के अनुसार कार्यकर्ता विधानसभा सीट के दावेदार पूर्व मंत्री अनिल कुमार लगातार संपर्क में जुटे हुए हैं। पूर्व मंत्री टिकारी विधानसभा के कई बड़े प्रखंडों से लगातार लोगों से मिल रहे हैं। राजद ने बिहार में भाजपा और जदयू के मंत्री विधायकों को खदेड़ने की कही बात। राजद के प्रदेश महासचिव भाई अरुण कुमार समेत कई नेताओं ने हाल ही में भाजपा और जदयू को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उपेंद्र चंद्रवंशी, प्रदेश सचिव सरदार रंजीत सिंह ने संयुक्त बयान में कहा है कि भाजपा और जदयू के मंत्री विधायकों को जनता खदेड़ रही है। राजद नेताओं ने कहा कि एक ओर सरकार वर्चुअल रैलियों में अपनी झूठी उपलब्धियों को गिनवा रही है, वहीं जनता हर तरह से सत्ता पक्ष से जुड़े लोगों का पुरजोर विरोध कर रही है। इससे सरकार के विकास की पोल खुल गई है। आगामी विधानसभा चुनाव में जनता भाजपा जदयू को सबक सिखाने का काम करेगी। मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेले गए पहले I P L match में चेन्नई सुपर किंग्स को मिली बड़ी जीत। मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेले गए मैच में चेन्नई सुपर किंग्स को शानदार जीत मिली है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बीते दिन खेले गए मैच में सबसे पहले मुंबई इंडियंस की टीम ने बल्लेबाजी करते हुए कुल मिलाकर नौ विकेट के नुकसान पर एक सौ बासठ रन का लक्ष्य रखा था। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने पांच विकेट के नुकसान पर ही लक्ष्य को प्राप्त करते हुए एक सौ छियासठ रन बनाकर पांच विकेट से जीत दर्ज की।
जियो फोन ने यूट्यूब वीडियोस को आसानी से कर सकते हैं डाउनलोड। जियो फोन बाजार के पॉपुलर फीचर फोन में से एक है। यह K A I O S operating system पर चलता है। यह प्रीबिल्ट ऐप स्टोर के साथ आता है, जहां से यूजर फोन के लिए बनाए गए ऐप और गेम्स डाउनलोड कर सकते हैं। यह हैंडसेट यूट्यूब अपने साथ भी उपलब्ध रखता है, जिससे यूजर अपनी फेवरेट कंटेंट्स को देख सकते हैं। इसके लिए अगर आपके कुछ वीडियोस को सेव करना चाहते हैं जिससे आप बिना इंटरनेट के बाद भी देख सके, तो इस फीचर को फ़ोन में डाउनलोड करना संभव है। इसके लिए आपको जियो स्टोर ओपन करना होगा। यह यूट्यूब ऐप का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना होगा। एक बार डाउनलोड हो जाने के बाद ऐप को ओपन करें और उस वीडियो को सर्च करें जिसे आप डाउनलोड करना चाहते हैं। एक बार जब वीडियो ओपन कर लोड हो जाए, उसे यू आर एल पर जाए और इसके आगे एस एस ऐड करके ओके प्रेस कर दे। यह आपको जियो फोन में दूसरी वेबसाइट पर ले जाकर इसको स्क्रॉल डाउन करें और क्वालिटी और डाउनलोड बटन सेलेक्ट करें। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है श्रीकांत गोयल, अभिषेक राज, पारस मुनि, मुन्ना कुमार, मोहम्मद रजा, असलम राज, पवन कुमार, अभिषेक कुमार, पिंटू कुमार, इंद्रजीत कुमार, अमित कुमार, बबीता यादव, सुधीर प्रजापति, अजीत टेक्निकल, अनिल भारती, अंकुर कुशवाहा, रुपेश चौधरी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भोजपुरी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में डालना चाहिए या नहीं? अपने अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।